ये मैंने दो पैकिट ओरियो के बिस्किट लिए हैं, पैकिट को खोलने पर मुझे 32 बिस्किट मिले हैं, इसके अंदर की क्रीम को हम चाकू से निकाल लेंगे, एक एक करके सारे बिस्किट के क्रीम को अलग कर लेंगे, ये देखिए सभी बिस्किट की क्रीम को अलग कर लिया ह बिस्किट के छोटे-छोटे टुकडे कर लेंगे, इन बिस्किट के टुकडों को मिक्सी के जार में डाल करके पीस लेंगे, ये देखिए मैंने पीस लिया है, बिल्कुल पौडर जासा ही बन गया है, बिस्किट के पौडर को एक बरतर में निकाल लेंगे, इसमें थोड़ा- इसकी ठीकनिस दिखा देती हूँ, हमें बिल्कुल रिबन जैसी consistency चाहिए वीडियो को आपने अभी तक लाइक ने किया तो लाइक कर दें, चानल पर नहीं है तो सब्सक्राइब कर दें, इसमें एक पैकेट इनो डालेंगे, इनो मैंने lemon flavor कर लिया है, आपको जो पसंद हो आप उस flavor कर सकते हैं इनो के ऊपर थोड़ा सा दूद डाल करके हम इसे activate करेंगे चम्मच से इसे mix कर लेंगे एक ही direction में हम चम्मच चलाते वे mix करेंगे, बहुत जादा इसको over mix नहीं करना है, ये मैंने छोटा सा एक aluminum का भगोना लिया है आप steel का बर्तन भी ले सकते हैं ये मैंने एक paper लिया है इसके दोनों साइड में oil लगा लिया है ये बिल्कुल butter paper जैसा ही काम करता है आप चाहें तो butter paper कर सित्माल कर सकते हैं इसके अंदर हम batter डालेंगे इसमें थोड़े से chocolate chip डालेंगे जो कि optional है आप batter बनाने से पहले ही भगोने को oil से grease करके रखें फिर batter डालें एक बार ino mix करने के बाद आप batter को तुरंत कड़ाई में डालें ते तक बाहर न छोड़ें कड़ाई को मैंने पहले ही 10 minute preheat कर लिया है कहने का मतलब है कि कड़ाई को gas पे रख करके इसको ढख करके 10 minute के लिए मैंने इसको गरम किया है कड़ाई को gas की flame को low to medium रखेंगे कड़ाई के अंदर कोई कटोरी या plate रखेंगे अगर आपके पास stand है तो आप उसका use करें भगोने को रखने के बाद इसको बड़े plate से ढख दिया है इसको 20-25 minute low to medium flame पर पकाएंगे 25-30 minute में ये लगभग बन करके त्यार हो जाता है हो सकता है आपको 5 minute कम या जादा लग जाए ये gas की flame पे भी depend करता है जब आप पकाएं तो 15 minute के बाद बीज-बीज में चेक कर लें आपको अंदाजा हो जाएगा कि कितने देर आपको और पकाना है चाकू को मैंने अंदर डाल करके निकाला है और आप देख सकते हैं चाकू मारा बिल्कुल clean आया है इसका मतलब है कि केक हमारा पूरिते से पक चुका है भगोने को ठंडा कर लेंगे फिर हम चुवेंगे और किनारों पे चाकू लगाएंगे भगोने के उपर एक प्लेट रखेंगे फिर हम इसको पल्टेंगे तो रखने के बाद भगोने के उपर हलका सथब तपाएंगे और हम जब निकालेंगे तो बहुत ही अराम से हमारा केक बाहर आ जाएगा इसके उपर लगे हुए पेपर को हम निकाल लेंगे पेपर बहुत ही आसानी से निकल जाता है पेपर हम इसलिए लगाते हैं ताकि केक भगोने में चिपके नहीं पकाते समय और आसानी से केक बरतन से बहरा आ जाता है इस केक को मैं आपको हाँ से उठा करके नम पास से दिखा देती हूँ ताकि आपको अंदाजा हो जाए यह काफी अच्छा बना हुआ है साइड से भी आप देख सकते हैं कि यह बहुत ही अच्छी तरह से पका हुआ है अभी रखते हैं इसको side में अब हम एक भगोना लेंगे और उसमें थोड़ा सा पानी रखेंगे इसके उपर मैंने काच का कटोरा लिया हुआ है और इसके नीचे का portion पानी को टच नहीं कर रहा है ये मैंने dairy milk की तीन चॉकलेट लिये इसके छोटे छोटे टुकले करके कटोरे में डालेंगे में दो तीन चमज दूर अट करेंगे थोड़ा सा butter डालेंगे बटर डालने से इसमें अच्छी shining आ जाएगी ये बहुत ही जल्दी बनता है कुछी दिर में आप देखेंगे कि चॉकलेट पुईतर से पिगल जाएगी और चॉकलेट सिरप त्यार हो जाएगा बिस्किट के अंदर से जो क्रीम हमने निकाली थी उसका यूज करेंगे इसको मिक्सी के जार में डालेंगे और एक चमच सुगर पॉड़र डालेंगे थोड़ा सा दूट डालेंगे अगर आपके पस मलाई हो तो भी दो चमच आप डाल सकते हैं मिक्सी के जार को रोक रोक के चलाएंगे और एक दो मिनिट में ही आप देखेंगे कि बहुत यह अची सी क्रीम आपके पास त्यार हो जाएगी क्रीम को रखेंगे साइड में अब आधा क्रटोरी पाइड लेंगे और उसमें 2 चमाट सुगर पाउड़र डालेंगे और इसको अच्छी तरह से घोल लेंगे मिनट में ही आपका सुगर शिरफ त्यार हो जाएगा अब केक को 20 से कट करके 2 पार्स में डिवाइड कर लेंगे चाकू से भी कट कर सकते हैं मैंने चाकू से थोड़ा सा कट करके इसको धागे इसके सहायता से इसको डिवाइड किया है आप देख सकते हैं कितनी असानी से हमें केक के दो पीस मिल गए है देखे कितने अच्छे से बाहर यह आ गया है एक पीस को भी हम साइड में रख देते हैं और जो प्लेट में पीस है उसके उपर हम सुगर सिरफ लगाएंगे अब जो हमने वाइट क्रीम बनाई थी उसको इसके उपर लगाएंगे चारों तरफ अच्छी तरह से फैला लेना है क्रीम को फैलाने के बाद हम इसके उपर चौको चिप लगाएंगे चौको चिप लगाना ऑप्शनल है चौको चिप लगाने के बाद हम केक का दूसरा पूसन भी इसके उपर रखेंगे अब इसके उपर सुगर सिरप लगाएंगे इसके उपर जो चौकलेट सिरप बनाया था हमने उसको उसके उपर डालेंगे फर्स टाइम जब आप चॉकलेट सिरफ डालेंगे तो केक काफिया तक एब्जॉब कर लेता है जब आप सेकेंड टाइम चॉकलेट सिरफ डालेंगे तब इसके उपर एक लॉसी लियर आ जाएगी चॉकलेट की अगर आपके पास चॉकलेट सिरफ कम पढ़ जाए या फिर आपके पास चॉकलेट कम हो तो आप एक जुगारू चॉकलेट सिरफ तियार कर सकते हैं इसके लिए मैंने मिक्षी के जार में 13 ग्राम चॉकलेट लिया, 2-3 चमर दूड दाला और 2 बिस्कित जो की क्रीम बिस्कित थे उससे तोड़ करके जार में डाल दिया और जो गोल त्यार हुआ है उसको मैंने के के उपर डाल दिया सैंटर में मैंने एक फूल का शेप दे दिया है अब जो चॉकलेट वाला ब्राउन पार्ट है इस पे मैं एडेबल पर्स डाल रही हूँ लेकिन ये पर्स बहुत ही छोटे छोटे साइस के हैं इसको और मल्टी कलर पर्स लेकर के इसके अंदर मैंने डाला है आप देख सकते हैं कितना सुन्दर लग रहा है आप देख सकते हैं कि केक हमारा लुक में कितना सुन्दर लग रहा है बहुती सुन्दर डिजाइन का केक बन करके त्यार हुआ है मैं इसे आपको कट करके दिखा देती हूँ आप देख सकते हैं कि चाकू से कितना softly कर जा रहा है टेस्टी टेस्टी केक तयार है वीडियो आपको पसंद आता है प्लीज लाइक करें चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करें